ओम श्री गणेशाय नमः। दोस्तों आपका हार्दिक स्वागत है ओम गणपति Samadhan यूट्यूब चैनल में। दोस्तों हम आज बात करने वाले हैं चौबीस मई सोमवार आज के mithun Rashifal के बारे में कि इस दिन इनका व्यवसाय और बिजनेस कैसा रहेगा, कैरियर कैसा रहेगा, घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी LOVE लाइफ कैसी रहेगी और आज के दिन इनको कौन कौन सी सावधानियां रखनी होंगी और कौन कौन से उपाय करने होंगे जिससे आज का दिन शानदार और सफलता भरा रहे। दोस्तों वीडियो आगे शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में नोटिफिकेशन की बेल को दबाएं जिससे आप तक समय समय पर नई नई वीडियो सबसे पहले पहुंच सके। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पॉजिटिव रहने वाला है। दोस्तों आज आप आत्मविश्वास और मनोबल के सहारे कोई बड़ी उपलब्धि हासिल करेंगे। साथ ही प्रभावशाली लोगों के संपर्क में रहना आपके लिए प्रगति का मार्ग प्रशस्त करेगा और साथ ही आप अपने लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए और अधिक प्रयासरत रहेंगे। अपने किसी नजदीकी मदद करके आपको काफी खुशी अनुभव होगी और आज का दिन महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी हासिल करने में व्यतीत होगा। किसी प्रेरक व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है और साथ ही रोजमर्रा के दैनिक कार्य यथावत चलते रहेंगे और आप अपनी महत्वपूर्ण योजनाओं को कार्य रूप देंगे। जी हाँ दोस्तों, इसमें आपके रचनात्मक कार्य मुख्य रहेंगे। इस समय आप अपने जीवन में सकारात्मक परिवर्तन ला रहे हैं जिसकी वजह से परिवार और रिश्तेदारों के मध्य आपकी छवि अच्छी बनी रहेगी और आज का दिन उत्साह भरा रहेगा और किसी खास व्यक्ति के बारे में आपको कुछ रोचक बातें पता चलेंगी जिससे घर में हंसी खुशी का माहौल रहेगा और साथ ही किसी काम को लेकर आपकी कोशिशें सफल रहेंगी। विद्यार्थी कोई नई चीज सीखने के बारे में विचार बनाएंगे। साथ ही संतान पक्ष से आपको कोई खुशखबरी सुनने का मौका भी मिलेगा। दोस्तों अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव रहने वाला है। आज अनावश्यक खर्च से आर्थिक समस्याएं हो सकती हैं, इसलिए अनावश्यक खर्च से बचें, किसी को उधार ना दें वरना आपका पैसा फंस भी सकता है और यात्रा से भी आपके कष्ट बढ़ सकते हैं। स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही बरतना आपके लिए नुकसानदायक साबित होगा। बड़े बुजुर्गों का मान सम्मान बनाए रखना भी अति आवश्यक है, इन बातों का आप विशेष ध्यान रखें। दोस्तों अब बात कर लेते हैं आज आपका घर परिवार कैसा रहेगा। माता रानी की कृपा से घर परिवार में आज खुशियों का माहौल रहेगा। माता पिता तथा किसी बुजुर्ग को के आशीर्वाद से आपको कोई लाभ भी हो सकता है, इससे आपका मन अति प्रसन्न रहेगा। घर परिवार में मानसिक शांति रहेगी। घर में किसी मांगलिक कार्यक्रम की योजना भी हो सकती है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं आज आपका व्यवसाय कैसा रहेगा। पारिवारिक दबावों का मजबूती के साथ सामना करने और कठिन व्यावसायिक परेशानियों का हल तलाशने में भी आप सक्षम रहेंगे। कई दिनों से चली आ रही लेन देन की कोई बड़ी समस्या हल हो सकती है। पर्याप्त मात्रा में धन हाथ आ जाने से सुख मिलेगा।
और ऋणों का पूर्ण रूप से आप भुगतान भी कर पाएंगे। आज आपके चारों ओर सुखद वातावरण बना रहेगा। दोस्तों अब बात कर लेते हैं आज आपकी LOVE लाइफ कैसी रहने वाली है। पति और पत्नी एक दूसरे का पूर्ण रूप से समय दे पाएंगे और एक दूसरे का पूरी तरह से सम्मान करेंगे। अपनी अपनी जिम्मेदारियों को समझेंगे और उनका निर्वाह और पालन भी करेंगे, जिससे घर परिवार में सुखद माहौल रहेगा। दोस्तों आज ऐसे रिश्तों से दूर रहें जो रिश्ते अलग से हैं। प्रेम जीवन के लिए यह दिन काफी महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। दोस्तों अब बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। स्वास्थ्य से संबंधित कोई पुरानी समस्या उत्पन्न हो सकती है। अपने स्वास्थ्य को और अधिक अच्छा रखने के लिए आप नियमित योग करें, व्यायाम करें, प्राणायाम करें और स्वस्थ रहें। दोस्तों आज आप ये विशेष उपाय अवश्य करें। शिवलिंग का मीठे दूध से अभिषेक करें और साथ ही गरीबों को खाना खिलाएं या वस्त्र दान करें और साथ ही इस मंत्र का एक सौ आठ बार जाप अवश्य करें, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। इससे आपकी सभी मनोकामनाएं शीघ्र पूरी होंगी। दोस्तों आपको भोले बाबा का आशीर्वाद प्राप्त हो। कमेंट में जय शिव अवश्य लिखें। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ और मंगलमय हो।